नमस्कार, आपके साथ मैं हूं वैशाली और आप देख रहे हैं KPPN. जनपद हरदोई में ब्लॉक सुरक्षा मुख्यालय पर भ्रष्टाचार रुकने का नाम नहीं ले रहा है। सरकार द्वारा बनाए जाने वाले कैंटल सेट ग्राम प्रधान ने ग्राम समाज व जंगल डाक की जमीन पर बनवा दिए। कैंटल सेट तमाम जांच व खोजबीन के बाद भी खनन माफिया अपनी हरकत से बाज नहीं आ रहे हैं। प्रधानपति ने पचास से अधिक बालू ट्रॉली मौके पर अपनी जगह पर डंप कर रखी है, जो कि ग्राम सभा से बेची जाती है। छह हजार और सात हजार में प्रधानपति बहुत बड़ा खनन माफिया है। इधर सुरसा थाने में 2014 में धारा 325 के तहत तमंचे के साथ गिरफ्तार कर जेल भेजा गया था। छह माह तक जेल काटने के बाद भी मनरेगा के अंतर्गत जेसीबी द्वारा कार्य कराने के संबंध में सुरसा थाने पर मुकदमा पंजीकृत किया गया था। इतना ही नहीं, ग्राम प्रधान ने अपने परिवार के जॉब कार्ड भी बनवा दिए, जो बुजुर्गों के भी बने जॉब कार्ड। कई वर्षों से मझीला नहर में बालू खनन करते हुए आधी कमाई के चलते पाँच साल में अपने गांव में से दो करोड़ की संपत्ति भी बना ली। 2021 में ग्राम प्रधान भी बन गया। प्रधान बनते ही सुरसा ब्लॉक पर स्तर पर अधिकारी की मिलीभगत से बिना डिमांड के बनवा दिए गए कैंडल सेट। कमरौली ग्राम पंचायत के गांव मरेला में मां वैष्णो इंटरप्राइजेस कमरौली द्वारा फर्जी बिल वाउचर लगाकर घटिया निर्माण व पीला ईटा लगाकर तैयार कराए जाते हैं। मरेला के ग्रामीण शिवराज राजकुमार प्रेमचंद परमेश्वर दीन ने बताया है कि लगभग सत्तर हजार में तैयार कराए जाते हैं कैंटल सेट। क्षेत्र में बना चर्चा का विषय। पूर्व में रहे खनन माफिया ब्लॉक अधिकारियों पर दबाव बनाकर गांव में 200 लोगों की आबादी में बना दिए लगभग 50 कैंटल सेट। घटिया निर्माण के चलते लाखों रुपए में बनने वाले कैंटल सेट ग्राम प्रधान द्वारा सत्तर हजार में तैयार किए गए कैंटल सेट। इस संबंध में ग्राम विकास अधिकारी सुबोध गुप्ता से जानकारी चाहिए गई तो उन्होंने कहा, मेरे संज्ञान में कोई बात नहीं है। जब विकास खंड अधिकारी से जानकारी चाहिए तो उन्होंने कहा, मुझे लिखित के रूप में जानकारी दो तो मैं कार्यवाही करूंगा, इसके अलावा मुझे कोई जानकारी नहीं है। हरदोई से KPPN संवाददाता मोहित सिंह की रिपोर्ट।